फोर्थ के चैप्टर्स, यूनिट नाइन के चैप्टर बुक्स। तो स्टार्ट करते हैं। Come in come in said the library door. तो लाइब्रेरी का जो डोर है वो कहता है अंदर आ जाओ, अंदर आ जाओ। I opened it wide and saw books galore. और वो कहता है कि मैंने इसको खुला रखा है ताकि सारी बुक्स को तुम अच्छे से देख सको। Tall skinny books up high on the shelf. और जो लंबी और पतली बुक्स हैं वो ऊपर की तरफ रखी हुई हैं, शेल्फ जो होती है बुक रखने की उसमें। Little fat books that stood by themselves. और लिटिल छोटी मोटी बुक्स हैं जो अपने आप खड़ी रह सकती हैं, वो नीचे की तरफ रखी हुई हैं थोड़ी। I opened up and sat down to look. तो जो बच्चा होता है उसने बुक खोली और बैठ गया उस बुक को देखने के लिए। The pictures told stories, what a wonderful book. जो पिक्चर्स थी उसकी वो स्टोरीज कहानियाँ बता रही थी। वो कहता है कि वाह ये कितनी अच्छी बुक है। तो हम लोगों ने कौन कौन से वर्ड सीखे वो देख लेते हैं। वर्ड सीखे हमने। लाइब्रेरी, लाइब्रेरी होती है जहाँ पे बहुत सारी बुक्स रखी होती हैं। वाइड का मतलब होता है चौड़ा, गैलोर का मतलब होता है कोई भी कोई जगह कोई चीज़ बहुत ज़्यादा इकट्ठी करके रखी हुई हो बहुत ज़्यादा बड़ी मात्रा में, तो गैलोर का मतलब कह सकते हैं हम इन लार्ज नंबर्स। स्किनी का मतलब होता है काफ़ी पतला सा। शेल्फ का मतलब होता है अलमारियाँ, जो खाने बने होते हैं ना अलमारी में, वो उसको शेल्फ बोलते हैं। वंडरफुल का मतलब होता है बहुत ही अच्छा, लाजवाब। क्वेश्चंस देख लेते हैं। What did the library door say? तो लाइब्रेरी डोर क्या कहता था? The library door says come in, come in. What did the books in the library look like? तो बुक्स जो थी वो लाइब्रेरी की कैसी लगती थी? The books in the library looks like some are tall and skinny while some others are little and fat. Third question, why did the child in the poem like looking at the pictures? जो पोएम में बच्चा था उसको पिक्चर्स देखना क्यों पसंद था? The child in the poem like looking at pictures because picture told stories. Pictures जो थी वो अलग-अलग तरह की कहानियाँ बताती थी। तो हो गया हमारा चैप्टर कंप्लीट। आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं।